हैदराबाद के हमारे दोजों और बुजुर्गों आज कल इलेक्शन का महौल है जी एचेमसी का इलेक्शन चल रहा है ऐसे महौल में सभी पॉलिक्टिकल पार्टीज के लीडर्स देर रात तक आप लोगों से मिल रहें अपनी प्लैनिंग आपको बता रहे हैं मगर साथ में हमें पता चला है कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हमारी शहर हैदराबाद की तरक्की से जलते हैं और ऐसे लोग जो हैदराबाद की तरक्की को नहीं देख पा रहे हैं वो किसी न किसी तरीके से communal issue दंगा करने के लिए कुछ न कुछ तरकीब सोच रहे हैं चाहे वो Facebook पर गलत चीज का publicity हो Twitter में कुछ पुरानी चीज़ें को मौर्फ करके डालने का बात हो या false news, propaganda इन सब बातों का सहारा लेकर हैदराबाद का जो अमनो चैन है उसको वो लोग बिगारना चाहते हैं दोस्तों, चुनाओ आते हैं, चुनाओ जाते हैं लेकिन शहर हमेशा रहता है हम अपने शहर को नहीं हारने देंगे और किसी भी हालत में इस तरह के communal लोगों को हम सफल नहीं होने देंगे आप और हम मिलकर इन शैतानों को नंगा करके कानून के सामने रखेंगे जिससे कोट में उनको सजा मिले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि इस तरह का कुछ भी फॉल्स प्रोपगांडा अगर आप देखते हैं आप विश्वास नहीं कीजिए आप पहले पुलिस से बात करिए इस तरह के कॉमिनल लोगों के लिए ही पीडी एक्ट बना है और अगर ज़रूरत हुआ तो इन शैतानों को पीडी एक्ट के तहट हम चंचल गुड़ा भी भेजेंगे आपने और हम सबने मिलकर इस सुन्दर शहर को अपने हाथों से सवारा है सजाया है आप चाहते हैं कि कुछ शैतानों के हाथ इस शहर का अमंचैन बिगड़े बिल्कुल नहीं हम नहीं होने देंगे ऐसा और मुझे यकीन ही नहीं आप पर पूरा भरोसा है कि इस तरह के दंगाईयों के फैलाए हुए फेक निउस पर आप भरोसा नहीं करेंगे आप और हम मिलकर हैदराबाद का जो पर्चम है इसको और उपर ले जाना है जिससे कि यहां इन्वेस्टमेंट पढ़े रोजगार बढ़े और ज्यादा बड़ी-बड़ी कंपनियां आएं और वेल्थ जेनरेशन हो हम और आप मिलकर हैदराबाद को बहतर से बहतर बनाएंगे यही हमारी उमीद है